Hello everyone, welcome to 9star Academy. आज के इस वीडियो में हम लोग देख रहे होंगे फोर्थ राउंड का जो भी शेड्यूल रहने वाला है, कब आपका अलॉटमेंट आएगा, उसके बाद क्या-क्या चीजें करनी होंगी। उसके अलावा जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आज हम लोग जो भी अब तक के तीन राउंड हो चुके हैं उनका कट ऑफ देख रहे होंगे और उसी के साथ साथ जो प्रीवियस ईयर का कट ऑफ था उसके साथ हम थोड़ा एनालिसिस करेंगे कि क्या कट ऑफ रह रहा है या फिर आपके जो भी चांसेस है वो कहाँ तक बन सकते हैं फोर्थ राउंड में। तो देखिए आज के दिन आपको declaration of seat allotment result ये फोर्थ राउंड का देखने को मिल जाएगा और इसका जो टाइम है वो अप्रोक्सीमेट आप देख सकते हो कि after two P M, after two P M आप मान के चलिए लगभग छह से सात बजे तक शाम को देर तक आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, इन्होंने आफ्टर टू पी एम लिखा है, इसका मतलब ये नहीं है कि जस्ट टू पी एम के बाद आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इनका हर बार ऐसा ही रहता है। आपने फर्स्ट अलॉटमेंट भी देखा होगा फर्स्ट राउंड का, वहां पे भी इन लोगों ने रात के दस बजे तक अलॉटमेंट दिया था, लेकिन अब उतना डिले नहीं होगा क्योंकि अब ये सब कुछ प्रोसेसिंग में है, तो हो सकता है कि दो बजे के थोड़ा एक दो घंटे बाद तक आपको देखने को मिल जाए। लेकिन उसके बाद जिन बच्चों को फर्स्ट टाइम सीट अलॉट होगा उनको अगेन पता होगा क्या करना है, उन्हें जो भी उनकी सीट उनको मिली है उसको एक्सेप्ट करना है, यानी कि सीट एक्सेप्टेंस फी आपको जमा करनी होगी जो कि नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज है यहाँ पर। ठीक है, और आप किसी भी कैटेगरी से हो ये मैटर नहीं करता, आप किसी भी कैटेगरी से हो आपको नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज ही देना पड़ेगा सभी बच्चों को, जो सीट अलॉटमेंट फीस है इसकी। वो देने के बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराने होंगे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो यहाँ पे डेट है, आप देखिए आपने फर्स्ट राउंड में देखा होगा काफी सारी डेट्स आपको मिली थी हर एक कैटेगरी के हिसाब से। ओबीसी वालों को अलग डेट को बुलाया जा रहा था, जनरल वालों को अलग, उसके अलावा जनरल को भी रैंक के हिसाब से डिवाइड किया हुआ था कि बीस हजार तक रैंक वालों को इस दिन आना है और बीस हजार से अबव वालों को उस दिन आना है। तो अभी के हिसाब से क्योंकि अब बच्चे यहाँ पे सीट बहुत कम बची है तो इनके पास इतना ज्यादा ट्रैफिक रहेगा नहीं, तो इसीलिए इन्होंने सिर्फ दो डेट में ही इसको कवर किया हुआ है। एक में इन्होंने रखा हुआ है ओनली दिल्ली रीजन वाले, फिर चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, ठीक है, जितने भी दिल्ली रीजन में बच्चे आ रहे होते हैं उनको सिर्फ एक ही दिन आना है और वो डेट आप लोगों के लिए रखी गई है अठारह जुलाई। ठीक है, उसके बाद जितने भी आउटसाइड दिल्ली वाले बच्चे हैं, आउटसाइड दिल्ली वाले बच्चे हैं उनको आना होगा यहाँ पे नाइनटीन जुलाई को। ठीक है, और नाइनटीन जुलाई आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट है, वो आप लोगों को पता होगा नाइनटीन जुलाई आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। ठीक है, मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया है कि नाइनटीन जुलाई आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्यों, क्योंकि ये आप लोगों के लिए लास्ट डेट रहने वाली है विड्रॉल के लिए। जितने भी बच्चों को लगता है कि उन्हें jac delhi से बाहर होना है या फिर उन्हें कहीं और अच्छा कॉलेज मिल गया है, तो डेफिनेटली वो नाइनटीन जुलाई से पहले पहले या नाइनटीन जुलाई तक वो यहाँ से बाहर हो सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से विड्रॉल तो कर लोगे, लेकिन जो आपका अमाउंट है वो रिफंड नहीं आएगा। ठीक है, ये चीज इन्होंने हर बार बोली हुई है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो विड्रॉल के लिए जो इनका रूल है, withdrawal of admission online through candidates log in only, और ये आपका पॉसिबल होगा ओनली जो आपका आईडी पासवर्ड है jac delhi की वेबसाइट पर लॉग इन करके ही वहां आपको ऑप्शन दिखेगा विड्रॉल का। ठीक है, आप लोग विड्रॉ कर सकते हो ठीक है, विड्रॉल के लिए जो लास्ट डेट है वो आपको देखने को मिलेगी नाइनटीन जुलाई। अब जितने भी बच्चे यहाँ से विड्रॉल कर लेंगे उनके मन में डाउट रहता है कि क्या मेरे विड्रॉल करने के बाद मैं नेक्स्ट राउंड में जा पाऊंगा या फिर नेक्स्ट राउंड में नहीं जाऊंगा तो क्या मैं Spot round में बैठ सकता हूँ। तो इन्होंने क्लियरली बोला हुआ यदि आप विड्रॉल कर लेते हो, the candidate who have opt this option will be treated to have withdrawal from all the remaining rounds of counselling. आप जितने भी आने वाले counselling के जो भी यहाँ पे स्पोर्ट सॉरी जितने भी यहाँ पे आप लोगों के लिए counselling के राउंड होने वाले हैं सभी से आप लोगों को बाहर कर दिया जाएगा। लेकिन आप लोग देख सकते हो ब्रैकेट में उन्होंने मेंशन किया हुआ they may have participate only in the spot round. Spot round में आप स्टिल पार्टिसिपेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे भी Spot round के लिए मैंने आप लोगों के लिए पूरा लंबा वीडियो बनाया हुआ है, उसमें हर एक चीज को मैंने क्लियर किया हुआ है कि आप लोगों को Spot round में क्या-क्या चीजें करनी होंगी, किस तरीके से आपको सीट मिल रही होगी। आप लोग एक बार उस वीडियो को जाके देख लेना, जितने भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं Spot round में जाने के लिए jac delhi के में। Spot round के अलावा भी एक राउंड होता है जो कि स्पेशल राउंड होता है, वो हर एक कॉलेज इंडिविजुअली करा रहा होता है। और जो Spot round है इसको डीटीयू कंडक्ट कराने जा रहा है, जैसा कि आप लोगों को पता है। लेकिन डीटीयू जब ये Spot round कंडक्ट करा देगा उसके बाद भी जो सीट बचती है उनको फिर कॉलेज मैनुअली अपने आप वो फिल कर रहे होते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो वो चीज़ भी आप लोग देख लेना, जिन बच्चों को लास्ट में भी एडमिशन नहीं मिलता है तो वो एक बार देख लेना, जो भी कॉलेज है वो अपना शेड्यूल निकालते हैं कि ये सीट हमारे पास अभी भी बची हुई है, तो इन पे आप लोगों को वैकेंसी जो भी देखने को मिल रही है वहां पे आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, आप लोगों को लास्ट डेट पता चल गया, साढ़े दस बजे से पहले पहले आप लोगों को विड्रॉल कर लेना जिन बच्चों को यहाँ पे नहीं रहना है। उसके बाद फिफ्थ राउंड में आप जो बच्चा आ रहा होगा, ठीक है, फिफ्थ राउंड में यदि आप लोगों को फिफ्थ राउंड से पहले कोई सीट मिला हुआ है और आपने उसको विड्रॉल नहीं किया है तो डेफिनेटली आप सीरियस हो एकदम कि आपको यहीं एडमिशन चाहिए और अब आपको फिफ्थ राउंड में या तो उसे फ्रीज करना रहेगा, ठीक है, इसके अलावा ऑप्शन है नहीं आपके पास, या तो उसे फ्रीज करो और फ्रीज नहीं कर रहे हो तो फिर आप यदि उसको विड्रॉल मारना चाह रहे हो विड्रॉल हो जाएगी सीट आपकी, सीट यानी कि वो Spot round के लिए वैकेंट हो जाएगी, लेकिन आपका जो पैसा है वो रिफंड यहाँ पे नहीं आएगा। ठीक है, और जितने भी बच्चों को सीट वगैरह नहीं मिलेगी फिफ्थ राउंड में भी, वो इजीली Spot round में जाके उनको सीट मिल जाएगी। और किस रैंक तक आपको Spot round में जाना है वो सारी चीजें मैं आपको अभी बता दूंगा। और अब हम थोड़ा देख लेते हैं एक बार, फिफ्थ राउंड तो आता रहेगा अपना। फिफ्थ राउंड के लिए जो डेट रखी गई है 23 जुलाई है, ठीक है, तो 23 जुलाई को आपका फिफ्थ राउंड आ जाएगा। Then उसके लिए भी दो डेट इन्होंने रखी हुई है वेरिफिकेशन के लिए। और यहाँ पे आप लोगों को जितने भी बच्चों ने यहाँ पे पैसा दे दिया था प्रीवियस में, और उन बच्चों को अब यहाँ पे कोई भी सीट एक्सेप्टेंस फी नहीं देनी है, लेकिन जिन बच्चों को फर्स्ट टाइम सीट अलॉट होगी डेफिनेटली उन्हें यहाँ पे सीट एक्सेप्टेंस फी देनी होगी। उसके बाद Spot round के लिए मैं बता दूं आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए Spot round का थोड़ा सा डेटा यहाँ पे अवेलेबल है, बाकी मैंने इसका पूरा शेड्यूल आपको समझाया हुआ है। Spot round में जो डिस्प्ले ऑफ अवेलेबल वैकेंसी, जो आपकी सीट बचेंगी, ठीक है, jac delhi के पांच राउंड प्लस में जो इनका एक अपग्रेडेशन राउंड होता है, जो कि इंटरनल स्लाइडिंग आप उसे बोल सकते हो, जो अपग्रेडेशन होता है उसमें से जो भी सीट आपकी बचती है फाइनली वो 27 जुलाई को आपको डिस्प्ले हो जाएंगी। आफ्टर 2 पीएम एक तरीके से आपको वो देखने को मिल जाएंगी वेबसाइट पे कि इतनी इतनी सीट्स बची हुई हैं इस इस कैटेगरी के लिए। कैटेगरी वाइज सबको डिवाइड किया हुआ होता है, जनरल वाले, ओबीसी, एससी, एसटी सबके लिए अलग अलग कैटेगरी वाइज वैकेंसी आती है। और उसके अलावा जो आउटसाइड दिल्ली वाले बच्चे हैं वो भी कैटेगरी वाइज सबके लिए जो भी सीट बचती हैं वो आपको डिस्प्ले हो जाएंगी। उसी के अकॉर्डिंग फिर आप वहां पर जाओगे फिजिकली, क्योंकि मात्र jac delhi एक ऐसी counselling है जिसका Spot round वहां फिजिकली जाकर ही होता है। बाकी आप चाहे आईपीयू का ले लो या फिर आप CSAB round ले लो, जो कि josaa का ही एक तरीके से, एक तरीके से वो Spot round है, तो वहां पर भी आपको ऑनलाइन ही counselling देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पे ये फिजिकली ऑफलाइन हो रही होती है। तो ये सारी चीजें आप लोग देख लेना और कब किसको जाना है, क्योंकि यहाँ पे जो डेट रखी हुई है आप लोग देख सकते हो, physical spot round if required. If required का मतलब ये हुआ कि अगर सीट बचती है तो, लेकिन सीट हमेशा बचती है तो इसका मतलब आप बिल्कुल भी मत लेना कि सीट नहीं बची तो क्या होगा, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। सीट हमेशा बचती है, बच्चे छोड़ के जा रहे होते हैं, काफी बच्चे ऐसे होते हैं जो सीट एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, वो अपनी सीट कहीं ना कहीं दे बैठते हैं। और उसके अलावा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको josaa में कोई बेस्ट ऑप्शन मिल जाता है तो यहाँ से वो फिर एग्जिट हो जाते हैं। किसी बच्चे को और कहीं एडमिशन मिल जाता है, कोई फीस नहीं भर पाता है, किसी बच्चे को पता ही नहीं है कि jac delhi के जो कॉलेज है इनकी फीस कितनी है, वो समझते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज है तो कहीं ना कहीं बीस तीस पचास हजार रुपए में आपकी बीटेक हो रही होगी। इन जो भी ये कॉलेज है इनकी आप फीस देखोगे तो किसी भी कॉलेज की फीस, यानी कि आप एक कॉलेज मान लो मुश्किल से आपका एक तो ये I G T to W हो गया, उसके अलावा डी एस यू दो कॉलेजों को हटा के बाकी जो तीन कॉलेज है किसी की भी फीस दो लाख रुपए से कम नहीं है, ठीक है, दो लाख तीन लाख इस तरीके की फीस है। तो ये चीजें जब उनको पता चलती है कि इतना अमाउंट है तो वो कहीं ना कहीं स्किप कर देते हैं और जो सीट फिर वैकेंट बचती है वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगी और उन्हीं पर ही आपका Spot round हो रहा होता है। इसको वेन्यू आप देख सकते हो डीटीयू इस बार कंडक्ट कराने जा रहा है, तो आप लोगों को समझ लेना। और जो डेट आप देख रहे हो 29 जुलाई से लेके 1 अगस्त, ठीक है, 29 से 1 अगस्त तक आप लोगों का ये चलने वाला है। अब ये ऐसा नहीं है कि आप इस जो भी ये टाइम पीरियड आपको दिया हुआ है आप कभी भी चले जाओगे, आपका एक प्रॉपर शेड्यूल आएगा कि जो जन-, दिल्ली रीजन वाले बच्चे हैं उनके जो जनरल कैटेगरी है या ईडब्ल्यूएस है, दोनों कैटेगरी को मान लो एक साथ बुला लिया, या एस सी एस टी वालों को एक डेट को बुला लिया, ओबीसी वालों को एक डेट को बुला लिया, तो अलग-अलग डेट में आप लोगों को बुलाया जाएगा। उसी के अकॉर्डिंग हो सकता है कि कई सारी कैटेगरीज को एक साथ बुला लिया जाए, तो वो सारी चीजें मैटर करेंगी कि शेड्यूल क्या आता है, ठीक है। तो आप लोग इस चैनल के साथ जुड़े रहना, जैसे ही शेड्यूल आएगा मैं आप लोगों को अपडेट कर रहा हूँ, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं वो इसको सब्सक्राइब करके रखें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। बाकी यहाँ पे हर एक तरीके का कंटेंट मैं लेके आ रहा होता हूँ। अभी हम लोगों का कुछ वीडियोज आ रहे होंगे स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग, जैसा कि आपको पता है जिन बच्चों को यानी कि जो बच्चे पहले से देख रहे होंगे या जिनके पेरेंट्स मेरे वीडियोस देखते हैं, उनको पता है कि मैं यूपी स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग भी कितनी वीडियोस बनाया हूँ और इसी तरीके से हम लोग हर एक स्कॉलरशिप को कवर कर रहे होंगे। ठीक है, उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि कट ऑफ़ किस तरीके से रहता है, क्या कट ऑफ़ था प्रीवियस ईयर का और आप कैसे चेक करोगे कि कट ऑफ़ क्या आता है। देखिए, आपको सिंपली गूगल पे जाना है O R C R JAC Delhi लिखोगे, तुरंत आपको ये वाला वेबसाइट पर डेटा देखने को मिल जाएगा। ठीक है, जो कि जैक दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट है O R C R JAC Delhi लिखते ही आपको ये वाली वेबसाइट दिखेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो I triple I T D का हाँ यहाँ पे अभी तक यानी कि सभी कॉलेज का थर्ड राउंड का डेटा नहीं आया, लेकिन तीन कॉलेज का डेटा थर्ड राउंड तक का आ चुका है और सेकंड राउंड का पूरे पाँचों कॉलेज का आ गया है, फ़र्स्ट राउंड का भी चार कॉलेज का डेटा यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, चार क्या वो तो पूरे पाँच का ही है उसका तो फ़र्स्ट राउंड का तो। ट्रिपल I T round three का डेटा आप देख सकते हो I G T to W का डी एच यू का, ठीक है, ये थ्री राउंड का डेटा है। और थर्ड राउंड का मैं आपको सपोज़ करो I G T T U W का ही दिखा देता हूँ किस तरीके से डेटा रहा है इनका। देखिए, यहाँ पे अब आप देख सकते हो जो कट ऑफ़ है वो मैं यहाँ पे इजीली आपको दिखा दूँगा। ये थर्ड राउंड का डेटा है और थर्ड राउंड में आप यदि देखो सीएससी जनरल कैंडिडेट को कितने पे मिला है, यहाँ पे उनचास हज़ार पाँच सौ पैंसठ रैंक पर ये बच्चे को अलॉट हुआ है। इधर ही C S C A I C S C with A I इसका हमेशा डिमांडिंग ब्रांच रहता है तो उसकी जो कट ऑफ़ है थोड़ी सी और ज़्यादा हाई जाती है। ये इसका फोर्टी थ्री थाउज़ेंड पे क्लोज हुआ है थर्ड राउंड में। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसी कॉलेज का, ठीक है, इसी कॉलेज का फिफ्थ राउंड का डेटा प्रीवियस ईयर का। तो अब आप देख पाओगे यहाँ पे ये फिफ्थ ईयर का, सॉरी प्रीवियस ईयर का फिफ्थ राउंड का डेटा है। यहाँ पे जो ये वाला रैंक, ये ब्रांच आप देख सकते हो C S C with A I, ये इक्यावन हज़ार पे क्लोज हुआ है। इधर C S C with A I ये फिफ्टी एट थाउज़ेंड पे क्लोज हुआ है। जहाँ ये फिफ्टी वन थाउज़ेंड पे C S C with A I close हुआ है, इधर आपको यदि आप यहाँ पे आओगे तो इधर आपको ये फिफ्टी वन थाउज़ेंड पे C S C with A I देखने को मिल रहा है थर्ड राउंड तक। ठीक है, अब जो ये डेटा है ये हो गया आपका फिफ्थ राउंड का, और यहाँ पे आपको ये जो data C S C with A I देखने को मिल रहा है फोर्टी थ्री पे, एंड ओनली सी एस सी आपको फोर्टी नाइन थाउज़ेंड पे देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो इससे आपको एक आइडिया लग रहा होगा। अब इसमें जो सबसे ज्यादा बेनिफिट रहता है, मैं आपको एक चीज दिखा दूँ, आप एक डेटा देखना, जितने भी डिफेंस कैटेगरी वाले बच्चे हैं उनका आप कट ऑफ देखिए। सपोज करो ये है एक बच्चा एस टी सी डब्ल्यू, ठीक है, एस टी सी डब्ल्यू के लिए तो खैर यहाँ पे बच्चे अवेलेबल ही नहीं थे, तो उनको सीट देने का तो क्या ही सेंस बनता है। आप यहाँ पे मैं और भी बच्चे दिखा देता हूँ। सपोज करो यहाँ पे ये अभी कौन से राउंड का डेटा है, थर्ड राउंड का, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे फिफ्थ राउंड का डेटा दिखाता हूँ। और यहाँ पे जो मतलब पर्सन विद डिसेबिलिटी वाले हैं उनके लिए तो आप लोग देख ही सकते हो यहाँ पे किस तरीके से आपको देखने को मिल रहा है कि छह छह लाख रैंक तक पर भी सीएससी मिल रहा है, आठ लाख पे नॉर्मल सीएससी ब्रांच कोर जो ब्रांच है वो देखने को मिल रहा है। अब हम बात करें, देखिए जो जनरल कैंडिडेट है और वो डिफेंस कैटेगरी में आते हैं, एक लाख इक्यावन हजार पे उनको क्या सीएससी मिला हुआ है, एक लाख छब्बीस हजार पे सीएससी मिला हुआ है नॉर्मल। और उसके अलावा उसके अलावा भी मैं आपको और दिखा देता हूँ यहाँ पे, सी डब्ल्यू वाले बच्चों के लिए और कहाँ तक डेटा निकल के आता है। ये एसटी वाले जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं जिनका सात लाख पर उनको सीएससी विद एआई मिला हुआ है और उन यहाँ पे देख सकते हो कि दस लाख रैंक तक भी सीएससी में एडमिशन मिला हुआ है। अब इससे आपको एक बेटर आइडिया लग रहा होगा। इधर देख लीजिए आप एसटी वाले बच्चों के लिए जो जनरल एस उनका जो सब कैटेगरी जनरल है दिल्ली रीजन से है नाइन लाख रैंक तक उनका जो भी डेटा आपको देखने को मिल रहा है, ये थर्ड राउंड का है। अभी फोर्थ राउंड आने वाला, उसके बाद फिफ्थ राउंड आएगा। तो उसमें आपको और आइडिया लग जाएगा कि कहाँ तक इन बच्चों को एडमिशन मिलने वाला है। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि जो कट ऑफ़ है इस बार काफ़ी डाउन जा रहा है तो इसके चलते हुए भी आप मान के चलना जो भी आपकी रैंक है उसके अकॉर्डिंग आप लगभग दस हज़ार रैंक का वेरिएशन लेके चल सकते हो। लेकिन हर हर ब्रांच में नहीं हो किसी किसी में आपको देखने को मिलेगा। अभी और देख लेते हैं हम, सपोज़ करो यहाँ पे मैं डेटा ले लेता हूँ। डीटीयू का राउंड टू है, यहाँ पे ट्रिपल I T D का ले लेते हैं। ये ट्रिपल I T D का डेटा है, इसको आप देख सकते हो, जो कि आपको थर्ड राउंड का डेटा देखने को मिल जाएगा। अब आपको इसे कंपेयर करना है फिफ्थ राउंड का, यानी कि प्रीवियस ईयर के डेटा से। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पे तो डिस्प्ले नहीं होगा, लेकिन आप यहाँ पे पेज देख रहे होंगे तो जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो नेक्स्ट वाला पेज आपके लिए ओपन हो जाएगा और यहाँ पे 2023 का पूरे पाँच राउंड के पाँचों कॉलेज का डेटा आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है तो इसमें से आप इसको क्लिक करके इजीली कंपेयर कर सकते हो कि इस बार का डेटा क्या है और जो प्रीवियस ईयर का डेटा था वो क्या था। ठीक है, अब यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, देखिए ये फिफ्थ राउंड का डेटा है जो कि ट्रिपल I T D का है और 2023 का। यहाँ पे यदि मैं ओबीसी वाले बच्चों के लिए बात करूँ, ओबीसी सीडब्ल्यू डिफेंस कैटेगरी वाले बच्चे हैं, यही जो रैंक था इनका 99,948 ठीक है, ये इनका कौन सा डेटा है 2023 का। और यहाँ पे अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये इस बार का डेटा है ओबीसी सीडब्ल्यू सेम कैटेगरी के लिए। अब आप देख सकते हो एक लाख ग्यारह हजार। अब यहाँ पे कितना वेरिएशन, अभी ये थर्ड राउंड है, फोर्थ राउंड आना बाकी है, ठीक है, फोर्थ राउंड आना बाकी है। और इधर आप ये देख पा रहे होंगे, इधर 99,000 जो कि फिफ्थ राउंड तक गया था और इधर अभी थर्ड राउंड में ही वन लाख इलेवन थाउज़ेंड। अब आप आइडिया लगा पा रहे होंगे कि कितना वेरिएशन यहाँ पे बीस बीस हजार रैंक का अंतर देखने को मिल रहा है। तो इस बार आप लोगों को काफी ज्यादा अपॉर्चुनिटी है, जिन बच्चों को यानी कि दिल्ली के अंदर पढ़ना है और jac delhi के थ्रू उनको एडमिशन चाहिए तो डेफिनेटली उनको यहाँ पे बना रहना होगा। ऐसा नहीं है कि आप छोड़ के जल्दीबाजी में आईपीयू में चले गए, वहाँ कुछ एक घटिया सा कॉलेज मिल गया और आपने सोचा कि यार यहाँ पे कम से कम मिल तो गया, jac delhi में तो मिल ही नहीं रहा। तो ये चीजें मत सोचना। हाँ, वहाँ अपना एक बैकअप के लिए आप सिक्योर रख सकते हो, लेकिन ओवरऑल इसको भी मत छोड़ना। और अब बात आती है Spot round में किस किस को जाना चाहिए। देखिए Spot round का डेटा कुछ भी ऐसा क्लियर नहीं होता है कि आपको एग्जैक्ट यहाँ तक एडमिशन मिलेगा या यहाँ से नहीं मिलेगा। Spot round में जो भी सीट यहाँ से वैकेंट होंगी, जितनी भी सीट यहाँ से बच रही होंगी वो फुल नहीं होंगी या फिर किसी बच्चे ने छोड़ दिया होगा, उन्हीं सीट्स पर आपका ये हो रहा होगा। तो वो डिपेंड करेगा 27 जुलाई को, जब आपके सामने सीट मैट्रिक्स आएगा पूरा, यानी कि वैकेंसी आएगी, डिस्प्ले होगा आपके पास ये सीट्स बची हुई है, उसी के अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर पाएंगे। और जिन बच्चों को ये डिसाइड करने में थोड़ा मुश्किल हो रहा है उनके लिए हमारा 9star Academy का counselling support है। यदि आप इसमें एनरोल करते हो तो डेफिनेटली आपकी हेल्प हो रही होगी। हम आपको एग्जैक्ट बता देंगे कि आपको किस रंग, किस counselling के लिए wait करना चाहिए, किस रैंक तक आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है, कौन सी ब्रांच आपको मिल सकती है, कितनी counselling में पार्टिसिपेट करना चाहिए, कहाँ पैसा लगाना चाहिए, कहाँ पैसा बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि हर एक counselling में आपका पैसा लग रहा होता है कहीं ना कहीं, सिर्फ josaa counselling को छोड़ के। और josaa में भी आपको कोई सीट अलॉटमेंट होता है तो डेफिनेटली वो भी एक्सेप्ट करने के लिए आपको पैसा देना ही होगा। ओवरऑल कहानी ये है कि यदि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो डेफिनेटली आप हमारा जो ये कोर्स है या फिर जो हमारा प्रोग्राम है इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसका प्राइस एकदम मिनिमल है, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे nine six hundred ninety nine rupees में आप यहाँ पे एनरोल हो सकते हो। ठीक है, इसमें आपको ऑल काउंसलिंग्स का जो भी है यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिल रही होगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये सिंगल counselling के लिए आपको वैलिड रहेगा, इसमें जितनी भी काउंसलिंग्स हैं आपकी रैंक के अकॉर्डिंग क्या आपको मिल सकता है, आपकी रैंक के अकॉर्डिंग आपको क्या मिल सकता है, वो चीजें हम आपको प्रोवाइड करा रहे होंगे। आपकी रैंक मान लो कि छह हजार लाख, सात लाख, आठ लाख है और आपको पढ़ना है सीएसई में, अब आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो, आपको लग रहा है कि यार मुझे मतलब counselling से तो मिलने से रहा और counselling में मिल भी रहा है तो बहुत ही घटिया, यानी कि आप मान लो एक ए में कोई लो कैटेगरी का बिल्कुल ही सात सौ कॉलेज है, मान लो कि उनमें से पचास साठ अस्सी नब्बे रैंक वाला कॉलेज आपको मिल रहा है, तो उसमें सीएसई पढ़ने से अच्छा है। फिर आप सोच रहे हो कि भाई एक प्राइवेट कॉलेज ले लेता हूँ, तो उसमें भी हम आपकी हेल्प कर रहे होते हैं कि आपको एक सेलेक्ट करके हम दे देंगे कि ये आठ से दस कॉलेज है, इनमें आप जाके अपना एडमिशन करा सकते हो। ये आपके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है यदि आपको सीएसई ही पढ़ना है और एक अच्छे कॉलेज से पढ़ना है। और आपकी जो यानी कि यहाँ पे जो मेन मैटर करेगा वो है आपका फी कितना देने वाले हो, पैसा कितना खर्च करने वाले हो बीटेक के लिए, तो वो सारी चीजें आप हमें बताओगे, उसके अकॉर्डिंग हम आपको एक बेटर आइडिया दे रहे होंगे, बेस्ट सजेशन हम आपको प्रोवाइड करा रहे होंगे। I hope आप लोगों के जितने भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद कोई भी डाउट है कमेंट में मुझे बता देना, उसके लिए आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो आ रहा होगा। और कमेंट में ये भी बता देना कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, ताकि मैं वो कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आ सकूं। तो मिलेंगे ऐसे किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ।